सबलता प्राप्त करने के बाद जीवन में आने वाले परिवर्तनों को नजर के सामने रखने से आलस खुद बखुद भाग जाती है ये बाद मोटी वेस्टनल स्टीकर जौरबाद जैन ने एक वीडियो में कही है वो कहते हैं कि सबलता प्राप्त करने के बाद आने वाले परिवर्तनों को नजर के सामने रखने के बाव जुर्बी अगर आदमी काम नहीं करता है आलस करता है तो वो दूसरों को नहीं लेकिन खुद को ही बेवकुद बनाता है सबलता प्राप्त करने के बाद आने वाले परिवतनों को नजर के सामने रखने से उनका लिस्ट बनाने से आलस कुद बोकुद भाग जाती है रे चाने क्यों पंडित तो कैते हैं आलस करने में आलस करो आलस मत करो आलस में तो दरिद्रता का वास है कसी इस मंजील के मुझे रुकने नहीं देगी अब सल कटेया पैर मुझे रुकने नहीं देगी वेरी वेरी हापी and bright. Good morning to our friends.